Hello everyone, welcome back to your favourite channel Magnet Brains. This is me Shipra Tiwari. बहुत बहुत स्वागत है इस चैनल में। आपको प्रोवाइड कराया जाता है बिल्कुल बेहतरीन एजुकेशन ताकि आप अपनी लाइफ में बहुत अच्छा कुछ कर सकें। सो लास्ट क्लास में हम लोगों ने जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ प्रोटोजोआ के बारे में अच्छी तरीके से पढ़ लिया था, जिसमें मैंने रिप्रोडक्शन पे ख़त्म किया था, जिसमें मैंने आपको बताया था कि एसेक्सुअल और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन दोनों कर सकते हैं। इस टर्म में कोई भी प्रॉब्लम हो बच्चों प्लीज़ मुझे बताना, क्योंकि मैं नहीं चाहती कि कोई भी टॉपिक जो है वो तुम्हें अनक्लियर रहे, ठीक है, ओके। फिर मैंने आपको बताया था कि कैसे ऑस्मोरेगुलेशन होता है, कहाँ से कैसे होता है। फिर मैंने न्यूट्रिशन बताया था, रेस्पिरेशन, एक्सक्रीशन, ये सारी चीज़ें। आज मैं आपको बताने वाली हूँ प्रोटोजोआ का क्लासिफिकेशन, ठीक है, ओके। तो आज हम बात करेंगे फाइलम प्रोटोजोआ की क्लासेस के बारे में, ठीक है। सो बेसिकली फाइलम प्रोटोजोआ को चार क्लास में डिवाइड करते हैं हम लोग। नंबर वन is the Mastigophora, ठीक है, मस्ती करो और जाओ, ठीक है, और फोड़ाओ। तो इसका मतलब क्या है, मस्ती करो, जाओ और फोड़ाओ। मस्तीगोफोरा या मैस्टिगोफोरा, इसको आप फ्लैजिलेटा भी कहते हैं। नेक्स्ट क्लास है सार्कोडिना, फिर क्लास है स्पोरोजोआ और फिर क्लास है सीलिएटा, ठीक है। So basically protozoa has four classes. कितनी क्लासेस होती हैं? फोर क्लासेस हो, होती हैं। मैंने एक टेबल के फॉर्म में कन्वर्ट कर दिया है इसे, ताकि आपको लर्न करने में, याद करने में किसी भी प्रकार की कोई परेशानी ना हो मेरे बच्चों। अब अपन लोग शुरू करने वाले हैं सबसे पहली क्लास, जिसका नाम है मस्ती करो और जाओ फोड़ आओ, मस्टीगोफोरा, या इसी को हम लोग फ्लैजिलेटा के नाम से जानते हैं। नाम में ही काम छुपा है, काम तो बड़ा प्यारा है, काम है इसका फ्लैजिलेटा जिससे ये दौड़ता रहता है, ठीक है। सो इसके अंदर होते हैं फ्लैजिला जो इसे लोकोमोशन करने में मदद करते हैं। एक एक करके हम इनके बारे में पढ़ते जाएंगे, ठीक है। सो सबसे पहले हम बात कर रहे हैं इसके हैबिटेट के बारे में कि ये रहता कहाँ है। मैंने यहाँ पर लिखा कि इनका हैबिटेट होता है मल्टीपल। मल्टीपल का मतलब ये है कि ये होते हैं एक्वेटिक, ठीक है। यहाँ पर मैं लिख दूँ क्या, सो ये होते हैं एक्वेटिक, ओके। तो यहाँ पर ये हो गए एक्वेटिक, डन। ये पैरासाइटिक भी हो सकते हैं और ये म्यूचुअलिस्टिक भी हो सकते हैं। आप इसका एग्जाम्पल मैं बताती हूँ। एक्वेटिक है तो इसके अंदर यूग्लीना क्या होता है, एक्वेटिक मतलब कोई भी इनमें एक्वेटिक हो सकता है। पैरासाइटिक मतलब लेशमानिया और ट्रिपैनोसोमा जो होते हैं ये आपके पैरासाइटिक होते हैं। म्यूचुअलिस्टिक कौन होता है, ट्राइकोनिम्फा रहता है जो कि दीमक के इंटेस्टाइन में रहता है, जो कि मैंने आपको पढ़ाया भी था, ठीक है। सो ये इसके एग्जाम्पल है। हैबिटेट के आधार पर इनका मल्टीपल हैबिटेट है। ये फॉलोइंग जगहों पे रह सकते हैं, ये एक्वेटिक हो सकते हैं, ये पैरासाइटिक हो सकते हैं, म्यूचुअलिस्टिक भी हो सकते हैं। कुल मिला के ये हेटेरोट्रॉफिक न्यूट्रिशन शो करते हैं।
नेक्स्ट, इनके पास प्रेजेंट होती है पेलिकल, और मैंने आपको पहले ही पढ़ाया था कि जिन भी प्रोटोजोआ की सेल वॉल या सेल मेम्ब्रेन के अंदर, प्लाज्मा मेम्ब्रेन के अंदर पेलिकल होता है, वो हमेशा शेप उनका निश्चित रहता है, और जिनका भी शेप निश्चित रहता है प्यारे बच्चों, उन्हें आप कहते हैं डेफिनेट। ठीक है, वो मूवी तो नहीं देखी है डेफिनेट, वो ब्लेड से गला काट देते हैं, अरे वो सब नहीं देखा करो यार, ठीक है, पर यहाँ पर शेप से मतलब है डेफिनेट। ओके, उसके बाद locomotion, because we are talking about the class Mastigophora और फ्लैजिलेटा, तो इसका मतलब लोकोमोटरी ऑर्गन क्या होगा, फ्लैजिला ही होगा। ठीक है ना, इनका जो न्यूट्रिशन होता है वो मिक्सोट्रॉफिक होता है। Euglena is the first primitive animal जिसमें होलोफाइटिक न्यूट्रिशन भी है और होलोजोइक न्यूट्रिशन भी है। होलोफाइटिक का मतलब ये है कि ये फोटोसिंथेसिस भी कर सकते हैं, और होलोजोइक का मतलब ये है कि एनिमल के जैसा भी बिहेव कर सकते हैं, और पैरासाइटिक, म्यूचुअलिस्टिक, तो ये सारी चीजें मैंने आपको बताई ही। ठीक है, उसके बाद मैं बात करूं, इनके में सेक्सुअल रिप्रोडक्शन नहीं होता। आई बात समझ में? इनके में क्लास मस्टिगोफोरा में sexual reproduction no no no, इनके में होता है एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन। क्या होता है? एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है, सेक्सुअल का कोई चांस नहीं है। ओके डन, आई बात समझ में? अच्छा, अब अपन बात करते हैं कि एग्जाम्पल्स के बारे में। ठीक है, सो यूग्लीना तो आपको समझ में आया कि यूग्लीना मिक्सोट्रॉफिक न्यूट्रिशन शो करता है, होलोफाइटिक, होलोजोइक। लेशमानिया के बारे में हम इस लेक्चर के बाद डिटेल में बात भी करेंगे, पर अभी यहाँ पे समझाती हूँ। लेशमानिया एक जीनस है, लेशमानिया डोनोवानी स्पीशीज की वजह से लेशमानियासिस होता है। लेशमानियासिस एक प्रकार का फीवर है जिसे हम कहते हैं डमडम फीवर। कौन सा? डमडम फीवर कहते हैं, या इसी को आप काला जार भी कहते हैं, जिसमें शरीर में ब्लिस्टर्स पड़ जाते हैं और बुखार भी आता है। ठीक है, अच्छा, जो भी सेक्सुअल रिप्रोडक्शन नहीं शो करता उसको हम गैमो स्पीशीज कहते हैं। फंगस में मैंने आपको पढ़ाया भी था। तो गैमो स्पीशीज वो होती हैं जो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन शो करती हैं, और जो सेक्सुअल नहीं शो करती, सिर्फ एसेक्सुअल शो करती है, उसे आप ए गैमो कहते हैं। मैंने पढ़ाया है, मुझे याद है, तुम भी पढ़ो। ठीक है, उसके बाद एक एग्जाम्पल है ट्राइकोनिम्फा। क्या है? ट्राइकोनिम्फा। ट्राइकोनिम्फा जो है ये दीमक की इंटेस्टाइन में रहता है, टर्माइट के इंटेस्टाइन में रहता है, और ये सेलुलोज का डाइजेशन करता है। ये सिम्बायोटिक या म्यूचुअलिस्टिक रिलेशनशिप है इन बिटवीन द दीमक एंड this <coughs> protozoa Trichonympha. ठीक है, नाउ ट्रिपैनोसोमा, ट्रिपैनोसोमा जो है इनके पास एक स्पेशल टाइप की मेम्ब्रेन होती है जिसको हम अनडुएलेटिंग मेम्ब्रेन कहते हैं। ये कुछ इस तरीके की होती है और इनके पास ऐसा फ्लैजिला होता है। तो इनका मूवमेंट इस अनडुएलेटिंग मेम्ब्रेन जो है इसके बारे में पढ़ाऊंगी और फ्लैजिला की वजह से होता है, ठीक है। ये पॉलीमॉर्फिज्म शो करते हैं। पॉलीमॉर्फिज्म का मतलब ये है कि इनका प्राइमरी होस्ट जो है, ठीक है, इनमें दो होस्ट होते हैं, प्राइमरी और सेकेंडरी। बहुत रिवील नहीं कर रही हूँ क्योंकि अब सेपरेटली अपन को पढ़ना भी है इसके बारे में, ठीक है। सो इनके दो होस्ट होते हैं, ये अपने लाइफ फॉर्म्स में या दो लाइफ फॉर्म्स फॉलो करते हैं, इसीलिए पॉलीमॉर्फिज्म शो करते हैं, ठीक है। नाउ तो ये आपको समझ में आया। इसका एक और एग्जाम्पल बच्चों होता है नॉक्टिल्यूका। क्या होता है, यहाँ पे लिख दूं क्या मैं, तो इसका एक और एग्जाम्पल है नॉक्टिल्यूका बच्चों, ठीक है। सो एक एग्जाम्पल हो गया नॉक्टिल्यूका। नॉक्टिल्यूका जो है ये शो करता है बच्चों, एन है, ये आपको क्या दिखाई दे रहा है, I am sorry मैं इसको अच्छे से एन लिखती हूँ, कुछ भी छूटना नहीं चाहिए। नॉक्टिल्यूका मेस्टिगोफोरा क्लास का एक और एग्जाम्पल है जो कि बायोल्यूमिनेसेंस प्रोड्यूस करता है। साथ ही साथ मेरे नोट्स बनाते जाइए, ठीक है, क्योंकि ये आपको मे बी नोट्स में ना मिले तो क्लास में मैं पढ़ा रही हूँ और मैं ये उम्मीद करती हूँ कि ये आपने लिख रहा लिख रहे होंगे। तो नॉक्टिल्यूका एक और एग्जाम्पल है जो कि बायोल्यूमिनेसेंस प्रोड्यूस करता है। बायोल्यूमिनेसेंस का मैकेनिज्म मैंने आपको डायटम्स में पढ़ाया भी था, तो अगर भूल गए हो तो कोई टेंशन नहीं है, अभी बता देती हूँ। इनके बॉडी में ल्यूसीफर नाम का एक प्रोटीन होता है और जो आपका इनके पास वो एंजाइम भी होता है जो ल्यूसीफरिन नाम का प्रोटीन तोड़ते हैं, ठीक है। अब ल्यूसीफर जो होता है वो प्रोटीन ऑक्सीजन की प्रेजेंस में टूट जाता है in the presence of enzyme called as luciferase, और फिर वो चमक प्रोड्यूस करते हैं और इसे ही आप कहते हैं बायोल्यूमिनेसेंस। आप इसे अंधेरे में भी देख सकते हैं, ठीक है। एक और एग्जाम्पल मैं आपको बताती हूँ which is the Proterospongia. एक और एग्जाम्पल क्या है, Proterospongia. Proterospongia very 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 important example. Proterospongia में प्रोटोजोआ जो है वो है प्रोटीरो और स्पॉन्जिया मतलब स्पंज, ठीक है। So protozoa, Proterospongia is the connecting link between the protozoa and the sponges, ठीक है। So how many examples we have learned in this class of the phylum protozoa? Euglena, Leishmania, Trichonympha, Trypanosoma, Noctiluca, Proterospongia, ठीक है। नाउ अब हम लोग आते हैं second class of the protozoa which is the Sarcodina. कौन सा डिना? डम डम डिगा डिगा मौसम भिगा भिगा, ठीक है। तो कौन सा डिना? दन दना दन दिना दिना, ओके। सो सार्कोडिना, सार्कोडिना जो क्लास होती है इसके अंदर दो स्पीशीज आपने पढ़नी है। वो दो स्पीशीज पता है क्या है? वो दो स्पीशीज या जीनस नॉट स्पीशीज, एक है अमीबा और एक है एंटअमीबा, ठीक है। इसका हैबिटेट एक्वेटिक है और पैरासाइट है, ठीक है। अमीबा दोनों ही पैरासाइट होते हैं वैसे तो, ठीक है। तो एक होता है एंटअमीबा कोलाई, वो नहीं होता बस पैरासाइट, बाकी इसकी सारी स्पीशीज जो होती हैं वो पैरासाइट होती हैं, ठीक है। तो ये एक्वेटिक होते हैं, पानी में रहना जो है इनको पसंद है, और ये पैरासाइटिक होते हैं। क्या होते हैं? पैरासाइटिक होते हैं, दूसरों से न्यूट्रिशन लेने वाले होते हैं, दूसरों को बर्बाद करने वाले होते हैं, ठीक है। इनका शेप जो होता है वो इनडेफिनेट होता है। अगर मैं बात करूं अमीबा की, तो अमीबा जो है उसका शेप डिसाइडेड नहीं है बच्चों, उसका हर कुछ ही शेप होता है और चेंज होता रहता है। जैसे डब्ल्यूबीसी का शेप चेंज होता रहता है, वैसे अमीबा का भी शेप चेंज होता रहता है, और जिसका भी शेप बदलता रहता है उसे आप क्या कहते हो? उसे हम कहते हैं इनडेफिनेट। क्या कहते हैं? इनडेफिनेट। इनके पास स्यूडोपोडिया लोकोमोशन के लिए होते हैं। इनके पास अगर आपके इनके पास फिंगर लाइक स्यूडोपोडिया है, ठीक है, तो इसे आप कहते हैं लोबोपोडिया, ठीक है। न्यूट्रिशन ऑब्वियसली यार, न्यूट्रिशन कैसा है? न्यूट्रिशन जो है इनका हेटेरोट्रॉफिक होता है, ठीक है। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन नहीं होता इनके में, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है थ्रू द बाइनरी फिजन, ठीक है। अच्छा, अभी मैंने आपको फोरामिनिफेरल ऊज और रेडियोलेरियन ऊज के बारे में जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ प्रोटोजोआ में पढ़ाया था। जितने भी उसके ऑर्गेनिज्म है वो एक्चुअली क्लास सार्कोडिना के ही हैं, ठीक है। चाहे पैलोकैंथा की बात कर लें तो फोरामिनिफेरल ऊज प्रोड्यूस करने वाले ऑर्गेनिज्म भी और आपका रेडियोलेरियन ऊज प्रोड्यूस करने वाले ऑर्गेनिज्म भी किस क्लास के अंदर आते हैं? सार्कोडिना। और जो भी बच्चा इस लेक्चर में जुड़ा हुआ है, मैं बताऊं जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स में मैंने वो पढ़ाया है, तो उन वीडियोस को आप देखिएगा, ठीक है। एग्जाम्पल की अगर मैं बात करूं तो एग्जाम्पल दो है मेरे पास, अमीबा और Entamoeba. Entamoeba histolytica, Entamoeba gingivalis, ठीक है। एंटअमीबा हिस्टोलिटिका, इससे आपको डायरिया होता है। क्या होता है? डायरिया होता है। और एंटअमीबा जिंजीवालिस, जिंजी मतलब जिंजाइवा मतलब मसूड़ा, और वैलिस का मतलब वाइटिस, जिंजीवाइटिस का मतलब सूजन इन द मसूड़ा। ये आपके मसूड़ों को सड़ा देते हैं और उन मसूड़ों में पस बनाते हैं और ये पूरा ग्रीनिश ग्रीनिश बायोफिल्म फॉर्मेशन करने लगते हैं, जिसकी वजह से आपके दांत बदबूदार होते हैं। और ये आप किसी का भी जूठा पानी इसलिए नहीं पीना चाहिए, डिटेल में एग्जाम्पल्स में बात करेंगे, ठीक है। इनके साथ ये सबसे अच्छी बात पता है क्या है एंटअमीबा के साथ, कि इसका जो न्यूक्लियस रहता है वो कार्ट व्हील जैसा रहता है, जैसे कि बैलगाड़ी का पहिया होता है, ठीक है। ओके, नाउ तो ये आपको समझ में आया, इसमें कोई दिक्कत परेशानी? अरे बोलो ना, नहीं होनी चाहिए। सो फाइलम प्रोटोजोआ के अंदर हमने दो क्लासेस पढ़ ली हैं। Number one is the Mastigophora और next second one is the dum dum Dina Dina Sarcodina, ठीक है। सो एक को है मस्तिगोफोरा, ठीक है, मस्तिगोफोरा, ठीक है, और एक है डम डम डिना डिना सार्कोडिना, ठीक है। सो ये दो क्लासेस हो गई आपकी प्रोटोजोआ की। अगली क्लास के बारे में बात करते हैं, आ जाओ। अगली class Sporozoa, very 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 important class, क्योंकि ये एक्सक्लूसिवली पैरासाइट होते हैं। आई बात समझ में? क्लास स्पोरोजोआ के जीव जो होते हैं ये एक्सक्लूसिवली पैरासाइट होते हैं। इसके हर जीव किसी ना किसी दूसरे जीव के अंदर रहकर उनकी तबाही मचाते ही रहेंगे, ठीक है। So they are exclusively parasite, okay. Shape इनका डेफिनेट होता है, शेप इनका डिसाइडेड होता है क्योंकि पेलिकल प्रेजेंट है। इनके पास कोई लोकोमोटरी ऑर्गन नहीं है क्योंकि ये अपने होस्ट जिसके अंदर ये घुसे हुए हैं उसी से चिपक चिपक कर न्यूट्रिशन लेते हैं। इनका न्यूट्रिशन कैसा है? पैरासाइटिक, ठीक है। रिप्रोडक्शन जो होता है सेक्सुअल और एसेक्सुअल दोनों हो सकता है। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन जो होता है ये होता है मल्टीपल फिजन से, और मैंने आपको मल्टीपल फिजन के बारे में पढ़ाया भी था कि इसमें कोई भी एक प्लाज्मोडियम लीवर सेल के अंदर घुस जाता है, फिर जो सेल होती है, जो न्यूक्लियस होता है प्लाज्मोडियम का, वो एक से दो, दो से चार, चार से आठ, आठ से सोलह, सोलह से बत्तीस, बत्तीस से चौसठ और एक सौ अट्ठाईस, ऐसे बढ़ते बढ़ते न्यूक्लियस बढ़ता जाता है। Then it will synthesize the cytoplasm inside around it and plasma membrane, और फिर एक प्लाज्मोडियम का निर्माण होता है। और फिर जब नंबर बढ़ जाता है तो लीवर की सेल आरबीसी या लीवर की सेल बस्ट हो जाती हैं और बहुत सारे प्लाज्मोडियम शरीर में रिलीज होते हैं। तो आपने इतने सारे प्लाज्मोडियम कैसे बनाए? एक न्यूक्लियस से ना बनाए, एक ही न्यूक्लियस से बनाए, तो it is a multiple fission, ठीक है। और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है इनका सिनगैमी से, ठीक है। सिनगैमी का मतलब ये होता है कि ये क्या करते हैं कि न्यूक्लियस आपस में ऑर्गेनिज्म मतलब मेल और फीमेल जुड़ते हैं और फिर जाइगोट का फॉर्मेशन करते हैं, ठीक है। अब हम लोग मेन जो इंपॉर्टेंट चीज है वो ये है कि इसका एग्जाम्पल देखें। प्लाज्मोडियम जो होता है ये कॉज करता है malaria. There are n number types of malaria बच्चों, जो कि मैं ऑर्गेनिज्म का डिटेल लूंगी तब बताऊंगी। N number types of malaria, detail में मलेरिया ट्वेल्थ क्लास में पढ़ना है हेल्थ एंड डिजीज में, ठीक है। नेक्स्ट होता है नोजीमा, ठीक है, नोजीमा बॉम्बाइसिस, ठीक है, इसकी एक जीनस है Nosema bombycis is the species, ठीक है। ये कॉज करता है pebrine disease of the silk moth. क्या कॉज करता है? Pebrine disease of the silk moth. आई बात समझ में? ये क्या करता है कि सिल्क मॉथ जो होता है, जो सिल्क बनाता है, उनके अंडों को ही ये इन्फेक्ट करने लगता है।
ठीक है, ये उनके अंडों को ही इन्फेक्ट करने लगता है, अंडों के अंदर ही पूरे सिल्क का डिस्ट्रक्शन कर देता है। और फिर जो है आगे आने वाले, अगर वो किसी भी तरीके से अंडे को बचा लेते हैं सिस्ट विस्ट बना के, तो उनके अंदर भी घुस जाता है। तो ये सिल्क को पूरी तरीके से नष्ट कर देता है, पूरी सिल्क इंडस्ट्री को तबाह कर देता है। इस एक नोजीमा के इन्फेक्शन से पूरा सिल्क इंडस्ट्री या पूरी सिल्क जहां पे वो प्रोड्यूस हो रहे हैं सब खराब हो जाता है। और ये ट्रांसमिट होता है, ठीक है, ट्रांसमिट हो जाता है एक अंडे से दूसरा, दूसरे से तीसरा, तीसरे से चौथा, ठीक है। नेक्स्ट होता है मोनोसिस्टिस, ठीक है, ओके। मोनोसिस्टिस जो होता है ये पता है क्या होता है? ये अर्थवॉर्म के सेमाइनल वेजाइकल में पाया जाता है। आई बात समझ में? तो ये सेमाइनल वेजाइकल में पाया जाता है, स्पर्म के बंडल को इन्फेक्ट करता है, जो पूरा जो अर्थवॉर्म है उसको इनफर्टाइल बना देता है मोनोसिस्टिस, ठीक है। तो ये अर्थवॉर्म को इनफर्टाइल बना देता है, ये पूरा जहां पे स्पर्म बनते हैं बेचारे वहीं पे जाके अटैक कर देता है, पूरे स्पर्म को मार डालता है, उनको खा जाता है और अर्थवॉर्म को जो है इनफर्टाइल बना देता है। पहला कहाँ रह रहा था? ह्यूमन के अंदर। दूसरा कहाँ रह रहा था? सिल्क मॉथ के अंदर। तीसरा कहाँ रह रहा था? अर्थवॉर्म के अंदर। उसके बाद मैं बात करूंगी बेबेशिया बाइजेमिना की, ठीक है, both are same thing, okay okay. Now Babesia bigemina क्या होता है ये देखिए, इसको बाइजेमिना कह सकते हैं, बिगजेमिना कह सकते हैं, वैसे it is the bigemina, okay. Babesia bigemina क्या होता है ध्यान से समझना। देखिए ये कॉज करता है red water fever of the cattles. आई बात समझ में? ये कॉज करता है red water fever of the cattles, ठीक है। ये क्या करता है, uh, इसमें वेक्टर की जरूरत होती है, ओके। तो आपने देखा होगा कि गायों और भैंसों के ऊपर टिक्स जो है ऐसे पिस्सू चिपके हुए रहते हैं, तो उनके पैरों पर ये चिपका हुआ रहता है और फिर वहां से ट्रांसमिट करके ये आपके जो है तो जब टिक्स सक करते हैं तो ये टिक्स छोड़ देते हैं कैटल के अंदर और फिर कैटल के अंदर जो है पहुंच जाता है, फिर कैटल के अंदर आरबीसी के अंदर घुस जाता है, आरबीसी के अंदर मल्टीप्लाई करता है और आरबीसी को फाड़ देता है। अब आरबीसी फटने लगती हैं, डिस्ट्रॉयड होने लगती हैं, जिसकी वजह से कैटल को बुखार, कमजोरी होती है और यूरिन से ब्लड एक्सक्रीट होने लगता है, बाहर निकलने लगता है और इनका यूरिन जो है रेड कलर का हो जाता है। आई बात समझ में? So it causes Babesia bigemina causes the red water fever of the cattle. This uh, parasite, this protozoa will destruct the RBC of the cattles. ठीक है, तो एग्जाम्पल आपको समझ में आ गए, ये क्लास आपको समझ में आ गई, इसमें इतना ही पढ़ना है, कम पढ़ो, बेहतरीन पढ़ो, एक नंबर पढ़ो, ये याद रखना, ठीक है। सीलिएटा या सीलियोफोरा, ठीक है, ये इसमें बैलेंटीडियम कोलाई को अगर मैं छोड़ दूं, ठीक है, तो इसका कोई भी एग्जाम्पल पैरासाइटिक तो नहीं है। बैलेंटीडियम को छोड़ दूं मैं तो इसका कोई भी एग्जाम्पल पैरासाइट नहीं है, ठीक है। सीलिएटा या सीलियोफोरा आपको नाम से ही समझ में आ रहा है कि इसका लोकोमोटरी ऑर्गन सीलिया होगा, ठीक है। <coughs> एग्जाम्पल इज पैरामीशियम, ठीक है। <coughs> चिल्लाते चिल्लाते कभी कभी गला इज मतलब on the urge of the destruction, okay, तो अब थोड़ा धीरे बोलती हूँ। सो सीलियोफोरा जो होता है, जो सीलिया होते हैं वो पैरामीशियम के ऊपर पाए जाते हैं, पैरामीशियम को, अ, जो है चलाने का काम करते हैं, ठीक है। इसका हैबिटेट क्या होता है? Some of them are aquatic and some of them are parasitic. Some of them मतलब बैलेंटीडियम ओनली। इनका शेप डेफिनेट होता है क्योंकि इनके पास पेलिकल पाया जाता है। इनके पास सीलिया होता, होता है जो कि लोकोमोशन करवाता है। इनका मोड ऑफ न्यूट्रिशन हेटेरोट्रॉफिक है भैया साहब, ठीक है। बहुत some of them are filter feeder, ठीक है। रिप्रोडक्शन एसेक्सुअल और सेक्सुअल दोनों प्रकार का हो सकता है। एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन जो होता है फ्यूजन की वजह से हो सकता है और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कॉन्जुगेशन की वजह से हो सकता है। अब मैं इसके एग्जाम्पल्स के बारे में बात करती हूँ। सबसे पहले क्यों ना मैं इनका पैरासिटिक एग्जाम्पल ही बता दूं। सबसे पहले मैं आपको बता रही हूँ बैलेंटीडियम कोलाई के बारे में। ये एकमात्र ऐसा एग्जाम्पल है इस क्लास का जो कि इन्फेक्शन कॉज करता है या पैरासिटिक होता है, ठीक है। ये आपको डायरिया कॉज करवाता है, बैलेंटीडियम कोलाई की वजह से डायरिया कॉज होता है और ये एक इंटेस्टिनल इंट्रासेलुलर पैरासाइट होता है, ठीक है। सो ह्यूमन बीइंग के इंटेस्टाइन में पाया जाता है। कभी अगर चाहिए बैलेंटीडियम कोलाई का स्ट्रक्चर मैं आपको दिखा सकती हूँ, अगर आपको चाहिए तो मेरे रियल इमेजेस हैं मेरे पास, ठीक है। सो डायरिया कॉज करता है बैलेंटीडियम कोलाई, इंटेस्टाइन के अंदर होता है और एक पैरासाइट है, ठीक है। पैरामीशियम के बारे में आप जानते ही हैं, इसके पास दो न्यूक्लियस होते हैं, मेगा न्यूक्लियस और माइक्रो न्यूक्लियस, ओके। उसके बाद मैं बात करती हूँ वॉटिसेला और बेल लाइक एनिमल क्यूल। वॉटिसेला जो होता है ये फिल्टर फीडर होता है, इसको क्या खाना है क्या नहीं खाना है दे विल डिसाइड, ये हमेशा चीजों को चुन चुन कर खाते हैं। नाउ ग्लाइकोमा, ग्लाउकोमा क्या होता है? It is the fastest reproducing organism, ठीक है। ये 24 घंटे में 6 बार अपनी जनरेशन को बना सकता है। So this is all about the classification of the protozoa in which we have learned the four classes. Number 1, the Mastigophora, Mastigophora, ठीक है, कैरेक्टर पढ़े, एग्जाम्पल पढ़े। दैट्स डम डम डिना डिना सार्कोडिना, इसके बाद कैरेक्टर पढ़े, एग्जाम्पल पढ़े, ठीक है, ओके। तो हुजुआ जुआ स्पोरोजुआ, कैरेक्टर पढ़े, एग्जाम्पल पढ़े, ठीक है। तो किधर से आता? सीलिएटा, क्या पढ़ा? कैरेक्टर पढ़ा और एग्जाम्पल पढ़ा। So this is all about the classification of the protozoa. In the next class I will tell you the sum of the example of the protozoa in little bit detail, और उसके बाद हम एग्जैक्टली animal kingdom के पोरीफेरा फाइलम के में घुसेंगे। सो आई होप आपको ये चीजें समझ में आ गई होंगी, और अगर नहीं आई, कुछ भी थोड़ा सा भी इतना सा इतना सा भी छूट गया है तो प्लीज मुझे बताना, ठीक है। So see you in the next class, thank you so much.